उन्नीस में जब देश का बंटवारा हुआ तो बहुत से परिवार ऐसे थे जो बेघर हो गए, लेकिन उनमें से एक परिवार ऐसा था जिसने दोबारा से अपनी शुरुआत की, अपने जीवन की शुरुआत की और ज़ीरो से शुरुआत करने के बाद आज कामयाबी उनके कदम चूम रही है। तो कहानी कामयाबी की में आपका फिर से एक बार स्वागत है। मैं हूं आपके साथ neha walia और आज एक ऐसी ही शख्सियत से आपको रूबरू कराएंगे जिनका जीवन एक मिसाल बन चुका है। तो कहानी कामयाबी की में आज एक और कामयाब शख्सियत से आपको मिलवाते हैं। हमारे साथ आज मौजूद हैं मिस्टर शेखर तनेजा जी। शेखर जी, बहुत बहुत स्वागत है Khabrain Abhi Tak में आपका।
हाँ, welcome, thank you.
अ, शेखर जी, बहुत आसान होता है कहना कि ज़िंदगी की दोबारा से शुरुआत करना, लेकिन जिस तरीके से हमने अपने दर्शकों को बताया कि जब बंटवारा हुआ उस वक्त बहुत सारे ऐसे घर थे, परिवार थे जो बेघर हो गए, उनमें से एक परिवार आपका भी था और उन्होंने शुरुआत की ज़ीरो से, जिस परिवार का आप भी हिस्सा हैं। और आज मुझे लगता है कि वो शुरुआत जो की थी ज़ीरो से, उसकी शुरुआत बहुत सफल रही, जिसका नतीजा आज देखने को मिल रहा है।
हाँ, एक्चुअल में अ, हमारे फादर साहब और हमारे दादाजी, हमारी दादी और हमारे चाचा ताऊ, ये सब लोग वहाँ से आए थे बंटवारे के टाइम पे।
जी। हम्म, हम्म,
तो उस समय अ, मैं तो खैर पैदा नहीं हुआ था उस समय तक, बट जैसा हम लोग अपने अ, इनसे सबसे सुनते आए हैं तो उस समय ये सारे लोग खाली हाथ आए थे।
हम्म, जी।
और इवन यहाँ पे इनका ये स्ट्रगल था कि इनको खाने की रोटी का भी स्ट्रगल था कि मतलब इवन खाना खाने के लिए भी they have to struggle कि भाई कल आ, का खाना तक उनके पास नहीं था।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो उन लोगों ने भी काफ़ी मेहनत की, वो लोग आ, सफल हुए। आ, मेरे फादर साहब गवर्नमेंट जॉब में आए, उन्होंने एज ए स्पोर्ट्स टीचर काम किया गवर्नमेंट उसके अंदर।
हम्म, जी।
एंड क्या होता है कि जो हमारे पेरेंट्स होते हैं वो अपने बच्चों में भी वही चीज़ ढूंढते हैं और उसी में उनका भी एक सपना था कि भाई मैं भी क्रिकेट से जुड़ूं, क्योंकि उनके काफ़ी सारे जो स्टूडेंट हैं वो रणजी खेले और काफ़ी उन्होंने आगे नाम किया स्पोर्ट्स में।
जी। हाँ। हम्म, हम्म। स्पोर्ट्स में उनकी रुचि ज़्यादा थी।
और स्पोर्ट्स में मैं भी खेला हूँ, मैं डिस्ट्रिक्ट खेला, स्टेट खेला, लेकिन उस समय क्या होता था कि स्पोर्ट्स के अंदर अ, मुझे नहीं लगता था कि इतना पैसा है कि हम अपने अ, परिवार को अच्छे ढंग से सेटल कर पाते।
हम्म, हम्म, हम्म,
जैसे आज क्या है कि क्रिकेट के अंदर बहुत सारे आईपीएल आ गया, रणजी आ गई, लोगों के काफ़ी अच्छे पैकेज हो गए हैं, तो एक परिवार अच्छा सेटल हो सकता है।
जी। बिल्कुल अ, शेखर जी, अ, हम आपके जीवन के बारे में एक एक चीज़, एक एक पहलू को खोलकर दर्शकों को बताना चाहेंगे, क्योंकि अ, कामयाब बनने के लिए, क्योंकि जिस तरीके से हम ये कार्यक्रम दिखाते हैं लोगों को, एक संदेश लोगों तक पहुंचाना चाहते हैं कि कामयाब होना जितना मुश्किल है उस तक, अ, उसकी बुलंदियों को छूना उतना ही आसान है अगर आप मेहनत करते हैं। तो जिस तरीके से आपने बताया कि पिताजी चाहते थे कि आप स्पोर्ट्स में जाएं, क्रिकेट खेलें, लेकिन आज जो आप बिजनेस कर रहे हैं, पूरे गुड़गांव में आपका नाम है और सिक्का कह सकते हैं कि आपका चलता है। पहले आप अपने बिजनेस के बारे में लोगों को बताइए, उसके बाद हम आगे जानेंगे कि कैसे इसकी शुरुआत हुई।
यस, एक्चुअल में नाइन्टी सॉरी एटी फोर के अंदर मारुति आ गई थी गुड़गांव के अंदर।
जी। हाँ।
और उस समय तक ऑटोमोबाइल के अंदर काफ़ी ज़्यादा क्रेज़ आ चुका था और लोग ऑटोमोबाइल्स को एक्सेप्ट करने लग गए थे। इवन उस समय मेरा भी एक विज़न था कि हमेशा क्या होता है कि कुछ लोग सेटल होते हैं जीवन में और जो लोग सेटल होते हैं उनके साथ उसी बिज़नेस में जाना तो आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। लेकिन जो बिज़नेस सेटल हो रहा है, अगर हम उधर जाएंगे तो हम बहुत आसानी से अपना नाम वहाँ पे कमा सकते हैं, क्योंकि उसमें क्या है कि इनिशियली स्टेज पे कंपटीशन कम होता है, लेकिन हमारा विज़न क्लियर होना चाहिए।
बिल्कुल।
अगर हमारा विज़न क्लियर है तो हम अचीवमेंट बहुत ईजी ले सकते हैं। तो I choose the field of automobile engineering और मेरा सबसे पहला फर्स्ट बैच था, I did it from West Technical Institute Rohtak और ऑटोमोबाइल पास करने के बाद I joined Hydraulics Limited and I was representing this company. This was a Chennai based company in Maruti.
ji.
तो मारुति में मेरा uh, काफ़ी इंटरेस्ट था, शुरू से इंटरेस्ट था।
जी।
तो जैसे जैसे मैं वहाँ गया फिर मुझे पता चला कि हम इसमें जॉब के अंदर क्या था कि एक लिमिटेशन थी कि अप टू एक लिमिट पे हम लोग राइज कर सकते थे। Then I started to choose some have business. Then 99 I started my business and मैंने अपनी जॉब से रिज़ाइन किया। और उस समय क्या होता है कि हमारे पेरेंटल्स में थोड़ा सा उस समय प्रेशर भी था कि आप वेल सेटल्ड, मैं उस समय जॉब के अंदर था, उनको ये लगता था कि नहीं आप रिस्क ले रहे हो, दोबारा रिस्क लोगे।
लेकिन शेखर जी, जिस तरीके से आपने बताया कि पिताजी को पिताजी की रुचि थी स्पोर्ट्स में जाएं, क्रिकेट खेले, लेकिन आपने उस सेक्टर को छोड़कर, उस फील्ड को छोड़कर नौकरी को चूज़ किया, जॉब को चूज़ किया। उसके बाद फिर जॉब को छोड़कर अपना बिजनेस स्टार्ट करना, कितना मुश्किल रहा उस दौर से गुजरना और परिवार को समझाना, क्योंकि माहौल कुछ और होता है उस वक्त।
आ, मुझे एक चीज़ बहुत अच्छी तरह याद है जो मतलब मैं जीवन में कभी भी नहीं भूला। बिज़नेस करने के लिए हमें पैसे की भी ज़रूरत होती है और हम लोगों का पुराना जो घर था पेरेंटल, जो मेरे फादर साहब और मदर ने बनाया था, तो जब मैं लोन ले रहा था तो मैं सिर्फ सत्तर हज़ार रुपये का लोन ले रहा था और उस लोन पे फादर साहब के साइन होने थे।
बिल्कुल। हाँ।
तो जिस दिन उन्होंने उस पेपर पे साइन किए, मेरे कहने से उन्होंने साइन तो कर दिया, बैंक में भी चले गए, लेकिन जब वो सेवेंटी थाउजेंड रुपीज़ साइन करके मुझे लोन दिला रहे थे तो उस समय उनके हाथ कांप रहे थे। मैं ये बात नोटिस कर रहा था और मैंने विद इन फोर इयर्स उस घर को लोन से फ्री करा दिया।
फ्री करवा दिया, हाँ।
मतलब मेरा उस दिन ही मोटिव बन गया था कि जितनी जल्दी हो सकेगा मैं इस लोन को ख़त्म करूँगा।
मतलब बिजनेस को सेटल डाउन करना, क्योंकि बिजनेस की शुरुआत आप करने जा रहे थे, बहुत बड़ी जिम्मेवारी होती है एक वेल सेटल्ड नौकरी को छोड़कर खुद के बिजनेस की शुरुआत करना, उसके ऊपर लोन का प्रेशर, उसके ऊपर परिवार का प्रेशर, तो वो चीज़ें एक साइड में रखकर आपके दिमाग में एक लक्ष्य था उस वक्त कि अपने घर को छुड़वाना है और जो पिताजी के मन में एक डर है उस डर को ख़त्म करना है।
यस। और उसके बाद 2003 में ही मैंने छोटे से टाइम पीरियड के अंदर ही अपना यहाँ पे एक नया प्लॉट भी ले लिया था, वो वाला घर भी फ्री कर लिया था, क्योंकि उस समय क्या था, कंपटीशन कम था और बिज़नेस में उस समय स्टेबिलिटी आना थोड़ा सा आसान काम था।
जी।
और बट जैसे हम लोग देखते हैं आज की डेट में कि आज की डेट में तो बिज़नेस में सेटल होना बहुत मुश्किल है। आज क्या है, हमारा गुड़गांव में है इंडस्ट्री है, बावल में इंडस्ट्री है और रुद्रपुर में इंडस्ट्री है और मोर देन हंड्रेड परिवार हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जिनका मतलब घर हमारे स्वेव ऑटोमोटिव कॉरपोरेशन से ही चलता है। और अब आज की डेट में इन बिटवीन कुछ साल पहले ए, सोच चेंज हो रही थी लोगों की, मतलब लोग बिज़नेस छोड़ के डाइवर्सिफिकेशन की तरफ जा रहे थे। मैन्युफैक्चरिंग में बहुत ज़्यादा स्ट्रेस होती हैं। मैन्युफैक्चरिंग में क्या है कि हमें पूरा कॉन्सेप्ट समझना पड़ता है, रॉ मटेरियल से लेके एफजी तक प्रोडक्ट करना है। और कुछ साल पहले तक इंडिया में क्या था कि क्वालिटी प्रोडक्ट की तरफ लोगों का ध्यान इतना नहीं था जितना आज जाता जा रहा है। अब क्या है, गवर्नमेंट की रेगुलरिटीज़ बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो गई हैं और आने वाले टाइम में सर्वाइवल उसी का होगा जो क्वालिटी का प्रोडक्ट बनाएगा। और दूसरा क्या होता है कि जैसे हम लोग हैं, हमारा एक विज़न है कि हम क्वालिटी प्रोडक्ट बनाएं, अच्छा प्रोडक्ट डिलीवर करें, कम्पिटिटिव कॉस्ट पे प्रोडक्ट बनाएं। लेकिन क्या होता है, जो हमारी नीचे की टीम होती है, जब तक ये उसका विज़न नहीं बनेगा जब तक हम लोग सक्सेस नहीं लेंगे। और उनका विज़न बनाने के लिए हमें उनको ट्रेनिंग भी देना पड़ेगा, मतलब उसमें हमें उधर भी दिमाग लगाना पड़ेगा।
जी।
तो हम लोग उधर भी ट्रेनिंग करते हैं, अपने जो स्टाफ है उनको मोटिवेशनल ड्राइव करते हैं। और I am happy कि अब हमारे पास अच्छी टीम है, वेल सेटल्ड टीम है।
शेखर जी, जब शुरुआत की थी तो आप अकेले थे, खुद से आपने शुरुआत की और इस ये एक सपना देखा कि मैं एक बिजनेस स्टार्ट करूं और वो अच्छा चले और कामयाब मैं बनूं, और आज इतने सारे लोग आपके साथ जुड़े हुए हैं, इतने परिवार आपके साथ जुड़े हुए हैं, तो वो सफ़र तय करने के लिए एक मोटिवेशन की ज़रूरत पड़ी होगी उस वक्त और एक हौसला जो है कोई बढ़ाए उसकी ज़रूरत पड़ी होगी, तो किसने आपका साथ निभाया?
आ, उसके अंदर हमारा मेरा साथ हमेशा मेरी मदर ने दिया, मतलब आ, मेरी सिस्टर ने भी मुझे काफ़ी सपोर्ट किया इनिशियली स्टेज पे।
जी। हाँ। हाँ।
और ज़रूरी नहीं होती जीवन में आपको फाइनेंशियली सपोर्ट की ज़रूरत हो।
ज़रूरत हो।
बेसिकली क्या होता है, कई बार आपको मोटिवेशनल सपोर्ट की ज़रूरत होती है, इमोशनल सपोर्ट की ज़रूरत होती है, जो आपको सक्सेस दिलाती है।
जी। हाँ। हम्म।
और सेकेंडली क्या होता है कि कुछ देन मेरी वाइफ बहुत ज़्यादा सपोर्टिव रही और हमेशा उन्होंने मेरा सपोर्ट दिया।
हम्म। हम्म।
फिर I got beautiful childs, फिर उन्होंने मेरा नाम रोशन किया कि जो सपना मेरे फादर का था मैंने उसको एक लिमिट तक पहुंचाया।
हम्म। जी।
मैं स्टेट लेवल तक खेला, लेकिन मेरे बच्चे इंटरनेशनल लेवल तक योगा के अंदर अपना नाम करके आए।
हाँ। जी। जी। हम्म।
और इवन हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब मोदी साहब ने एक योगा के ऊपर योगा किया था सारे बच्चों के साथ।
हाँ।
तो I am proud कि मेरे बच्चे भी उसी योगा में पार्टिसिपेट हैं।
तो कह सकते हैं कि जो आपके पिताजी जैसे रुचि रखते थे खेलों में, उनको बहुत पसंद था, तो वो आपकी आगे जो पीढ़ियाँ हैं उनमें वो चीज़ देखने को मिल रही है, वो खुद स्पोर्ट्स की तरफ उनका रुझान है, वो करना पसंद करते हैं, चाहे वो योगा है चाहे वो क्रिकेट है।
हाँ बिल्कुल। एक्चुअल में मैं आ, क्या होता है कि जब हम लोग एक अपना सेटिस्फेक्शन लेवल पा लेते हैं, जब मैंने बिज़नेस में अपना एक सेटिस्फेक्शन लेवल पा लिया तो मुझे ध्यान आया कि अब मेरे से क्या क्या मिस हुआ है, और फिर जो सोच जाती है हमारी उधर ही जाती है कि जो हमने मिस किया अब हमें उसको कैच करना है।
हम्म। हाँ। बिल्कुल।
तो उसमें हमने बहुत सारे जो बच्चे हैं जो आ, मतलब जिनके पेरेंट कैपेबल नहीं है, उनको लेटेस्ट टेक्निक की ट्रेनिंग दिलाने के लिए क्रिकेट के अंदर, because मेरा फील्ड क्रिकेट था तो मैं उसी से लिंक्ड ही रहा, तो उसमें हमने बहुत सारे बच्चों के लिए बहुत कुछ किया।
हम्म। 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 हम्म।
एंड uh, हमारा एक स्वेव ऑटोमोटिव का एक क्रिकेट क्लब है, हम लोग उसके अंदर भी काफ़ी खेलते हैं, उसमें कुछ बच्चों को हम लोग मोटिवेट करते हैं।
हम्म। जी।
इवन एक प्लेयर है जो हमारे यहाँ स्वेव ऑटोमोटिव में खेलता है, दिनेश मोर, और अब उसका सिलेक्शन दिल्ली की टीम में हुआ हुआ है, तो काफ़ी अच्छे लेवल पे वो खेल रहा है ट्वेंटी थ्री में।
हम्म। जी। हम्म। तो कह सकते हैं कि आपकी जो रुचि थी, अगर चाहे वो बिजनेस के चलते या फिर कहें कि एक लोड था उस वक्त कि कुछ करना है, कुछ बड़ा करना है, नाम कमाना है, तो उसके लिए सब चीज़ों को आपने दरकिनार करते हुए और ख़ुद का एक लक्ष्य जो है वो तय कर लिया था कि इस लक्ष्य को साधना है, इस लक्ष्य को पूरा करना है। और शेखर जी, आपने बताया कि किस तरीके से आपने ज़ीरो से शुरुआत की और आज बहुत अच्छा बिजनेस आपका चल रहा है, फल फूल रहा है और काफ़ी सारे परिवारों का जो एक जिम्मेवारी है वो आपके कंधों पर है और बखूबी आप उसे निभा भी रहे हैं। लेकिन अब बात करेंगे कि खुद के पैशन की, खुद के हॉबीज़ की, क्योंकि जिस तरीके से आपने बताया कि आपको क्रिकेट खेलना भी बहुत पसंद था, लेकिन अब मुझे लगता है जो लक्ष्य आपका था वो पूरा हो चुका है, तो अब आप अपनी हॉबीज़ को किस तरीके से पूरा करते हैं?
एक्चुअल में क्या होता है, हर इंसान का कुछ ना कुछ सपना होता है और फिर हमारे साथ हमारे पेरेंटल के कुछ सपने होते हैं।
जी। हाँ।
तो सबसे पहले हम लोगों मैंने अपना सपना पूरा किया, फिर अपने फादर साहब के सपने को आगे लेके चले।
हम्म।
तो आ, अब हम लोगों ने अपना एक क्रिकेट क्लब भी बनाया हुआ है और इवन एवरी सैटरडे संडे हम लोग प्ले करते हैं और गुड़गांवा के अंदर हमने बहुत सारे टूर्नामेंट जीते हैं।
जी। हम्म। जी।
स्वेव ऑटोमोटिव की टीम का, स्वेव क्रिकेट क्लब का काफ़ी बड़ा नाम है आज की डेट में।
हम्म।
और ये क्रिकेट क्लब के अंदर हम लोग क्या करते हैं, अपने जो छोटे बच्चे हैं उनको भी चांस देते हैं।
जी।
It is a basically mix club, you can say corporate team. और उसमें क्या है कि कुछ छोटे बीस बाईस साल के बच्चे भी खेलते हैं और हम भी खेलते हैं, कुछ हमारे कंपनी के एम्प्लॉइज़ भी इसके अंदर खेलते हैं, तो सबका एक कंट्रीब्यूशन रहता है। अच्छा,
तो शेखर जी, हम ये चीज़ बोल सकते हैं कि ज़रूरी नहीं है ज़िम्मेवारियों को पूरा करने के लिए या फिर अपने लक्ष्य को साधने के लिए, उसे पूरा करने के लिए एक वक्त की ज़रूर ज़रूरत होती है, एक परिश्रम की ज़रूरत होती है, एक घड़ी होती है, एक समय होता है जो बीत जाता है और मेहनत का नतीजा ज़रूर मिलता है, लेकिन अपनी जो हॉबीज़ होती हैं या फिर जो खुद की पसंद है उस पर भी काम किया जा सकता है, जिसका आप अच्छा उदाहरण है।
एक्चुअल में क्या होता है इस बारे में मेरा जो सोचना है कि हमारे पास सबके पास चौबीस घंटे होते हैं और चौबीस घंटे में क्या होता है कि हम लोग आठ घंटे, दस घंटे, बारह घंटे ही मेहनत करते हैं अपने बिज़नेस की तरफ, ज़्यादा कोई भी इससे ज़्यादा कर भी नहीं सकता।
जी। हाँ।
तो लोग अपना अपना शौक़ ले लेते हैं। जैसे कॉर्पोरेट में क्या है कि आज की डेट में गुड़गांव में आपने देखा होगा कि काफ़ी ज़्यादा लोगों का ड्रिंकिंग की तरफ काफ़ी रुझान है, सिगरेट की तरफ काफ़ी रुझान है।
बिल्कुल। जी।
लेकिन मैं स्पोर्ट्स फैमिली से शुरू से जुड़ा हुआ था तो मेरा कभी इस साइड ज़्यादा ध्यान नहीं गया।
हम्म, हम्म।
बट इवन क्या होता है कि कॉर्पोरेट पार्टीज़ में ये कुछ हमें रहता है हमारा भी। बट अगर हम लोग उसी टाइम को एज ए अब वही टाइम हमारा क्या होता है कि सैटरडे संडे अगर हम इसको स्पोर्ट्स में यूटिलाइज़ करते हैं तो एक तो हेल्थ बेनिफिट मिलता है, सेकेंडली हमारा क्या है कि मेंटल लेवल काफ़ी अच्छा हो जाता है।
जी, बिल्कुल।
मतलब वहाँ जाके जो ग्रीनरी है, ऑक्सीजन लेवल्स है, जो हम पोल्यूशन से दूर जाके स्टेडियम में खेलते हैं, रनिंग करते हैं, तो उससे क्या है कि हमारे अंदर काम करने की क्षमता भी अच्छी बन के आती है। और क्या होता है कि पहले बीच में क्या था कि जैसे हम लोग कभी बैठ के आपस में डिस्कशन करते थे कि वो लोग बोलते थे कि यार तू अभी भी क्रिकेट खेलता है, तो मतलब उन लोगों को काफ़ी आश्चर्य होता था कि और सेकेंडली खेलने के अलावा अचीवमेंट्स, मेरे Facebook पे काफ़ी सारी, जब भी हम लोग कोई टूर्नामेंट जीतते हैं तो हम लोग Facebook पे शेयर करते हैं, तो सारे सर्कल्स को पता चलता है कि यस हमने टूर्नामेंट जीता है।
हाँ। पता चलता है।
और अभी क्या हुआ कि आ, क्या होता है कि क्रिकेट एक चैलेंज गेम भी है, तो अभी कुछ टीमों ने हमें मिलके चैलेंज कर दिया, बोला कि हम इस बारी इस टूर्नामेंट को आपको जीतने नहीं देंगे, तो हमने उनसे चैलेंज के साथ ये टूर्नामेंट जीता।
हाँ। जी।
अभी लास्ट मंथ की बात है।
हाँ।
और 2018 में हमने तीन चार tournament as a final winning रही है हम लोगों की। ये इस साल की हमारी अचीवमेंट रही है।
तो शेखर जी, बिजनेस को साथ साथ में लेकर चलना और खेलों को भी साथ में लेकर चलना और फैमिली को भी साथ में लेकर चलना, मुश्किलें आती हैं या आसान लगता है?
आ, देखो, जीवन में कुछ भी मुश्किल नहीं है।
जी।
अगर आ, बचपन में हम लोग एक कहानी सुना करते थे कि एक छोटी बच्ची को कोई आ, उसका भाई उसके साथ में था और उस भाई को पाँव में चोट लग गई, तो उस बच्ची ने क्या किया, अपने भाई को गोदी चढ़ाया और उठा के ले आई।
हाँ। हम्म। हम्म।
और उस समय उसके भाई का जो वेट था वो इतना वेट था कि अगर उसका वन थर्ड भी उसको वेट दे दिया जाता तो वो नहीं उठा सकती थी।
उठा पाती, हाँ।
पर ये क्या है कि ये उसके अंदर इंटरेस्ट था कि मुझे इस काम को करना है और उसने ये किया। तो ऐसा ही है कि हमारा जब भी कोई इंटरेस्ट रहेगा किसी काम को अचीव करने का तो हम उसको अचीव करेंगे।
हाँ।
और सेकेंडली जब उसको करने के लिए फिर ऑटोमेटिकली हमारे अंदर एक डेडिकेशंस और एक will power generate होके आती है और वही विनिंग है और वही सबसे बड़ा हमारी लाइफ का पार्ट है।
बिल्कुल। तो कह सकते हैं अपने इंटरेस्ट को जानना ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपको पता चल जाए कि आपकी रुचि किस में है, आप क्या करना चाहते हैं, पैशन को ही प्रोफेशन बना लिया जाए तो अच्छा रहता है। तो जितने भी दर्शक हमारे इस वक्त देख रहे हैं, आपकी कहानी को जान रहे हैं, कामयाब होने के लिए जीवन का क्या एक मूल मंत्र होता है वो आप बता सकते हैं।
देखो, कामयाब होने के लिए क्या होता है कि सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि आपके अंदर एक मेंटल एंड फिजिकल बैलेंस होना चाहिए।
जी।
आपके अंदर लर्निंग कैपेसिटी होनी चाहिए।
हम्म।
आपको अपनी गलतियों से सीख लेनी पड़ेगी, उन गलतियों को दोबारा रिपीट नहीं करना, वो अपने लाइफ के अंदर उसको आपको अचीव करना पड़ेगा।
हम्म। हम्म।
सेकेंडली, अकॉर्डिंग टू सिनेरियो कभी जीवन में एक जैसा नहीं रहता।
बिल्कुल।
कभी क्या होता है कि सैलरीड पर्सन्स ज़्यादा कमाते हैं, कभी बिजनेसमैन ज़्यादा कमाते हैं, तो उसके अंदर सब लोगों की अपनी अपनी रिक्वायरमेंट है, सबका अपना अपना सेटिस्फेक्शन लेवल है और जीवन में इंसान को सेटिस्फाई रहना ज़्यादा कंपलसरी है।
हम्म। जी। बिल्कुल।
अगर आप सेटिस्फाई नहीं हैं तो आजकल बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जो मैनी लैक्स मैनी करोड़्स कमाते हैं, लेकिन क्या होता है कि उनका सेटिस्फेक्शन लेवल ना होने के कारण वो अपनी लाइफ को एंजॉय नहीं कर पाए।
हम्म हम्म। नहीं कर पाते।
मतलब आपको घर चलाने के लिए तो एक लिमिटेड फंड ही चाहिए। और
शेखर जी, कभी लाइफ में ऐसा हुआ है, क्योंकि जो लोग बिजनेस करते हैं अमूमन हमने सुना है अप एंड डाउन्स होते रहते हैं, आपने भी बताया कभी ज़्यादा कमाया कभी कम कमाया, कभी ऐसी सिचुएशन आई है कि लगा हो कि बिजनेस करने का फैसला शायद मेरा गलत था, या फिर अगर ये डाउन्स जो है मेरे लाइफ में आ रहे हैं तो मैं इसको रिकवर कर लूँगा।
एक्चुअल में क्या होता है, जीवन में नॉलेज जो है हमारी वो सबसे बड़ा रोल प्ले करती है।
जी। हाँ।
तो हम लोग क्या कहते हैं कि जो सक्सेसफुल पीपल हैं हमें उनकी बुक्स पढ़नी चाहिए या उनकी लाइफ हिस्ट्री देखनी पड़ती है, वो ज़्यादा अच्छा रहता है।
जी। हम्म।
एक्चुअल में क्या होता है, कोई भी बिजनेस मतलब even ten year, twenty year, thirty years के अंदर उसमें चेंजेस आएंगे ही आएंगे।
हम्म। जी।
कभी वो अप जाएगा, कभी डाउन जाएगा।
हम्म।
कभी क्या होता है कि जब हम लोगों ने ऑटोमोबाइल को चूज़ किया, ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग को, उस समय सिविल इंजीनियरिंग टॉप पे था, बट कुछ टाइम के बाद ऑटोमोबाइल टॉप पे आ गया, फिर उसके बाद IT top पे आ गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हर ट्रेड के अंदर मैं कहता हूँ, हर ट्रेड के अंदर सक्सेसफुल होने के लिए आपको उस ट्रेड में कॉन्टीन्यूसली बना रहना पड़ेगा।
हम्म। जी।
एक पेशेंस आपके अंदर होना बहुत ज़रूरी है और राइट टाइम पे राइट चीज़ को क्लिक करना ज़रूरी है।
हम्म।
जब भी आप राइट क्लिक करेंगे तो it is going to be like a sixer.
जी। एक चीज़ और, जितनी मैंने अभी तक आपसे बातचीत की मुझे काफ़ी पॉजिटिविटी महसूस हुई है आपसे बात करके, और ऐसा लग रहा है कि काफ़ी पॉजिटिव इंसान है। तो क्या आप कामयाब हुए हैं आज, या फिर जितनी भी बुलंदियों पर आप पहुंचे हैं तो उसके पीछे का एक राज आपकी पॉजिटिविटी भी है, आपका पॉजिटिव एटीट्यूड भी है?
हाँ बिल्कुल, क्या होता है देखो जीवन में हर स्टेज पे पॉजिटिव रहना आ, ये आपको बहुत बड़ी विनिंग दे के जाता है।
जी।
सेकेंडली क्या होता है कि ये मेरे को आ, मेरे पेरेंटल से आ, मेरे ब्लड के अंदर ही है।
हाँ।
और इवन मैं अपने बच्चों के अंदर भी देखता हूँ कि मतलब आ, मेरा बेटा है टेन इयर्स का, तो वो भी अब आ, क्रिकेट में जाता है, खेलने जाता है और कोचिंग ले रहा है।
हाँ। हम्म। हम्म।
तो मैं कई बार उससे क्वेश्चन आंसर करता हूँ, तो मुझे उस क्वेश्चन आंसर में भी यही पॉजिटिविटी नज़र आती है।
हाँ। जी।
तो I always appreciate कि यस, कि मेरी जो पेरेंट ने मुझे दिया मेरे बच्चों के अंदर मेरे थ्रू आ रहा है।
जी, बहुत ही अच्छी बात है ये। और मुझे लगता है कि आजकल अगर किसी में लोगों की बात करें कमी है तो कहीं ना कहीं वो पॉजिटिव एटीट्यूड की कमी है। लोग पॉजिटिव कम होते हैं, नेगेटिव ज़्यादा होते हैं। तो आपसे बातचीत करके बहुत अच्छा लगा शेखर जी आज। तो जाते जाते हमारे दर्शकों को क्या संदेश देंगे आप?
एक्चुअल में क्या है कि जैसे मेरे पास भी मेरे तीन बेटे बच्चे हैं, दो बेटी हैं एक बेटा है, और हमारे क्रिकेट क्लब के अंदर भी बहुत सारे बच्चे हमारे साथ जुड़े हुए हैं।
हम्म। हम्म। हाँ, हाँ।
तो मैं सबसे पहले आज का जो माहौल चल रहा है बच्चों के लिए, और मैं बच्चों को उनके पेरेंट्स को कुछ एक संदेश देना चाहूँगा कि एक तो सबसे पहले अपने बच्चों के साथ जो उनके रिलेशंस हैं, मतलब जो उनकी बातचीत है वो एकदम खुल के होनी चाहिए, उसमें कहीं पे भी कोई गैप नहीं होना चाहिए।
हम्म। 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 हम्म।
दूसरा क्या होता है कि हर स्टेज पे आज से कुछ साल पहले जब हम बच्चे थे तो उस समय भी कुछ शरारती लोग होते थे, आज भी कुछ शरारती लोग समाज के अंदर अवेलेबल हैं।
जी। हाँ।
तो बच्चों को कभी डरना नहीं चाहिए, क्योंकि बच्चों को खुल के अगर उनकी कोई भी प्रॉब्लम है अपने सराउंडिंग्स, अपने बच्चों में, अपने दोस्तों में, अपनी टीचर को, अपनी मदर फादर के साथ खुल के उनको अपनी प्रॉब्लम शेयर करनी चाहिए।
हम्म। डिस्कस करनी चाहिए।
और एक अच्छा हमें बच्चों को समाज देना है, क्योंकि जो बच्चे क्या होते हैं कि अगर जिसका बचपन अच्छा बीता वही आगे जाके जवानी के अंदर एक अच्छा इंसान बनेगा, वही आगे जाके एक अच्छा लीडर बन सकता है, बिजनेसमैन बन सकता है, या एक घर घर से घर से स्टार्ट होनी चाहिए।
हम्म। जी। हम्म। शुरुआत घर से होनी चाहिए मतलब। जी।
और क्या होता है कि देखो बच्चे गलतियां करेंगे तो हमें उनको उनकी गलती के लिए इतनी बड़ा भी आ, कोई आ, मतलब डांटना या वो नहीं करना चाहिए, क्योंकि आ, अगर हम उनको ज़्यादा डांटते हैं तो उस समय क्या हो जाता है कि फिर उसको डर हो जाता है कि वो गलती आपसे छुपाना शुरू कर देंगे, और जिस दिन उसने अपनी गलतियां आपसे छुपानी शुरू कर दी वो किसी बड़ी गलती के अंदर तब्दील हो जाता है।
हाँ। हाँ। बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो उस लिए मेरी सब पेरेंट्स से सबसे मतलब इवन स्टूडेंट्स हैं जो सबसे ये है कि आप अपना कोई भी प्रॉब्लम है, और ये जो सरकार है, अब जो सरकार है बहुत अच्छी सरकार है, इसमें आज की डेट में आप देखें कि काफ़ी मीडिया फास्ट हो गया है, किसी की कोई भी ट्रबल है कुछ भी है, अगर वो मीडिया फेस पे आ जाती है और उसका सोल्यूशन भी होता है और उसमें कभी किसी को डरना नहीं चाहिए।
बिल्कुल। जी शेखर जी, बहुत अच्छा आपने मैसेज दिया है कि अगर आपको कामयाब बनना है, सफलता आपके पास आए खुद, तो उसके लिए आपको घर से शुरुआत करनी चाहिए। आपके घर का माहौल अच्छा होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए और आपको खुद पॉजिटिव बनना चाहिए। तो इस तरीके से जितनी भी शख्सियत है जो कामयाब हुई है या फिर आज इस मुकाम तक पहुंची है कि कामयाबी उनके पाँव छू रही है, उसका रास्ता घर से होकर निकलता है, आपसे होकर निकलता है और आपकी विल पावर से होकर गुजरता है कि आप खुद कितने सक्षम हैं, खुद कितने पॉजिटिव हैं, तभी आप मेहनत करेंगे और कामयाबी आपके कदम चूमेगी। आज की पेशकश में बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।